हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आपका स्वागत है InvestBuddy चैनल में। तो जैसे कि आप देख रहे थे कि पिछले हफ्ते बहुत ही भयानक मार्केट में गिरावट हुई और फिर जो है कल भी मार्केट काफ़ी अच्छी तरीके से गिरा और कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा था कि मार्केट अभी और भी गिर सकता है क्योंकि जिस तरीके की ब्रॉड सेलिंग थी। लेकिन फिर क्या होता है कि शाम को अपने को देखने को मिलता है कि D I, D I Is ने काफ़ी अच्छे से बाइंग करी थी, तो वहाँ एक कॉन्फिडेंस आ जाता है कि ठीक है, अब लगता है कि मार्केट में बॉटम बनना जो है शुरू हो, हो चुका है। You never know like bottom कहाँ बनेगा, लेकिन एक चीज़ रहती है कि जब भी मार्केट में लाइक जब गिरावट होती है तो हमें, अगर हम लॉन्ग टर्म Investing करते हैं तो हमें पैसा अपना जो है लगाना शुरू कर देना चाहिए हर गिरावट में, because आपको पता नहीं है कि कहाँ तक ये बन, जो है गिरावट जाएगी। और देखिए किसी के पास भी अनलिमिटेड अमाउंट ऑफ मनी नहीं होता है, तो ये डर भी लगता है कि आज डालेंगे और कल फिर गिरेगा, कल फिर कल भी गिरेगा मार्केट, तो आप फिर कल यही सोचोगे कि आज डालेंगे कल हो सकता है कि फिर गिर जाए। तो ये ना ये साइकोलॉजिकल चैलेंज रहता है कि कहीं मेरा डिसीजन गलत ना हो जाए, ठीक है। ये मोस्टली लाइक यही होता है। इसी कारण क्या होता है कि बहुत सारे लोगों के पास पैसा होते हुए भी like they not able to take this decision कि उनको जो है कब पैसा मार्केट में डालना चाहिए। अब देखिए इसके लिए क्या ही कर सकते हैं हम लोग, तो हमें क्या करना होता है, लगातार जो है बिजनेसेस को ट्रैक करते रहना होता है और ऐसे बिजनेसेस को ट्रैक करते हैं जिनकी हेल्दी ग्रोथ रेट हो। जैसे कि मैं कुछ एग्जाम्पल्स आपको बताऊंगा, तो दो examples I am going to take, बहुत सारे एग्जाम्पल्स हो सकते हैं। लाइक एक तो Varun Beverages है, तो ये एफ एम सी जी के क्षेत्र की कंपनी है। आपको पता है कि ये जो है कार्बोनेटेड ड्रिंक्स यानी कि पेप्सी का जो बॉटलिंग प्लांट वगैरह है और उसकी पेप्सी की जो है डिस्ट्रीब्यूटरशिप है इसकी इंडिया में major, like 90% of the Pepsi का जो भी है आप देख सकते हो यहाँ पे Pepsi, Tropicana, Slice, seven Up, ये सब जो है इसका फ्रेंचाइजी प्रोडक्ट्स ये वो करता है। तो कल आपने कल देखा होगा कि इसमें एक अपडेट आया था इस कंपनी में, एंड आफ्टर that क्या हुआ कि स्टॉक गिर गया। अब वो अपडेट क्या था सबसे पहले हम लोग देखेंगे। ये देखिए ये अपडेट था, मैं खोल लेता हूँ, यहाँ आपको अपडेट मिल जाते हैं। तो देखिए इसमें क्या था कि जो है VBL is going to uh, pursuant to uh, this provision and all that consider and approve the following raising of funds by issuance of equity shares through qualified institutional placement, यानी कि पैसे जुटाने कंपनी जा रही है थ्रू QIP। अब जैसे ये न्यूज आती है तो ये स्टॉक क्या होता है कि काफी बुरी तरीके से धीरे धीरे गिरना शुरू होता है। पहले से गिरना स्टार्ट हो गया था, लेकिन लाइक 5-6% स्टॉक गिर जाता है। और कल लाइक क्या था, मार्केट का भी मूड माहौल अच्छा नहीं था और इसमें करीब जो है 5-6% की गिरावट हो जाती है। तो काफ़ी लोग लाइक जिनको पता नहीं है कि VBL का क्या बिजनेस है, VBL का प्रॉफिट ग्रोथ वगैरह कैसी है, ठीक है, जो कि आप बहुत आसानी के साथ यहाँ पे स्क्रीनर में देख सकते हो। तो लगातार आप बिजनेस के साथ जुड़े रहते हो, उसके बिजनेस अपडेट्स वगैरह लेते रहते हो, तो आपको आइडिया रहता है। अब जैसे देखिए यहाँ पे दिसंबर में 2012 इसका सेल्स था 1800 करोड़ और दिसंबर 2023 16,000 करोड़ और टीटीएम बेसिस पे मतलब पिछले अगर चार क्वार्टर का हम लोग अभी तक देखें तो 18,000 करोड़। तो आप देखिए लगातार इनकी सेल्स बढ़ रही है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट वगैरह देखिए कहाँ दिसंबर 2012 में 228 करोड़ था और आज देखिए 4280 करोड़। तो देखिए आप फिनोमिनल ग्रोथ है, 25 करोड़ का नेट प्रॉफिट और ठीक है, और लाइक बीच में नेगेटिव भी हुआ, लेकिन देखिए आज कितना है 2400 करोड़। तो आप अगर जानते हो कि बिजनेस तो बहुत ही बेहतरीन तरीके से ग्रो कर रहा है और मार्केट गिरा हुआ है मान लीजिए, तो ऐसे में जब ऐसी किसी कंपनी में जो कि बहुत ही हाई ग्रोइंग कंपनी है और उसमें आपको गिरावट मिलती तो इन ऐसे मौकों में आपको पैसे लगा देना चाहिए। अब देखिए क्या हुआ कि कल तो ये पाँच छः छः सात परसेंट जो भी गिरा था, आज देखिए सेवन परसेंट अप है। तो you never know कि अप होगा नहीं होगा, लेकिन हाँ अब देखिए दूसरा क्या करते हैं कि वी सी द टेक्निकल्स. अब देखिए क्या हुआ, जब भी आप देखोगे कि ये स्टॉक 200 डे मूविंग एवरेज के नीचे जाता है तो तुरंत लाइक, क्योंकि क्यों ऐसा बोल रहे हैं कि अभी देखिए कुछ दिन पहले 200 डे मूविंग एवरेज इंट्राडे पे चला गया था और फिर देखिए रिकवर कर गया उसी समय, और ये अभी क्या हुआ 2-3 दिन 200 डे मूविंग एवरेज के नीचे गया। लाइक आज तो देखिए काफी बड़ा हुआ है, लेकिन अभी भी 200 डे मूविंग एवरेज के नीचे है। कल तो गिर ही गया था, 200 डे मूविंग एवरेज के नीचे पहुंच गया था, और परसों इसमें गिरावट हुई थी, परसों मतलब दो ट्रेडिंग सेशन पहले, और ये 200 डे मूविंग एवरेज के नीचे आ गया। इसके पहले अगर आप देखो तो आपको देखने
कोई नहीं मिलता है कि ये कब 200 डे मूविंग एवरेज के नीचे आया। तो आप पीछे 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 जाओगे तो I think ये कोरोना वगैरह का टाइम होगा, तभी ये नीचे आया था। एक्सटेंडेड टाइम तक ये उसके नीचे था और तब ये स्टॉक 50 60 70 रुपए के आसपास था और आज ये 550। उसके पहले भी देखोगे तो एक ये आपको देखने को मिलता है यहाँ पर, जब से लिस्ट हुआ है लाइक एक वो पोर्शन तो देखिए एक ये बीच में यहाँ पर आया उसी तरीके से। तो ये जब आप ये सारी चीजें आप चार्ट को देखते रहते हो, बिजनेस को समझते रहते हो कि क्या अभी भी बिजनेस में ग्रोथ है, तो अगर बिजनेस में ग्रोथ है और सब कुछ सही चल रहा है बिजनेस के अंदर और फिर ऐसी अपॉर्चुनिटी आती है तो हम वहां से Investing स्टार्ट कर सकते हैं। तो आपको क्या, इसीलिए आपको लगातार बिजनेस अपडेट्स को जानने रहना होता है, बिजनेस के क्वार्टरली रिजल्ट्स के बारे में जानकारी होनी चाहिए। तो इसीलिए आप देखते हो कि हमारे चैनल में हम लोग जो है क्वार्टरली अपडेट्स वगैरह देते रहते हैं। तो फिर इस तरीके के जब मौके आते हैं तो आपको उस समय ऐसी कंपनियों का पहले से आपके दिमाग में रहना चाहिए कि ओके जब स्टॉक गिरेगा तो I will be taking a bet on this, क्योंकि आप लॉन्ग टर्म के लिए देख रहे हो। वो काफी दिन से देखिए स्टॉक जो है कंसोलिडेट हो गया था। इस पॉइंट पे देखिए कि 200 डे मूविंग एवरेज से इसका देखिए फेब 2024 कितना गैप बन गया था, और सोचिए वहां से इस, ये अपने गैप को पूरा कर रहा है, इसके पास आने की कोशिश कर रहा है और इसीलिए कंसोलिडेशन हो रहा है। फिर आपको पता है कि कुछ दिन बाद ये भाग जाएगा, इसी तरीके का गैप बन जाएगा और फिर आपको काफी दिन तक कुछ नहीं करना, अपने पैसों को बढ़ते हुए देखना है। तो अभी मार्केट गिरा हुआ है, तो वही मैं बता रहा हूं आपको कि किस तरीके से हम मार्केट में पैसा बनाते हैं। हमें बिल्कुल बैठे रहना होता है बहुत पेशेंस के साथ, किसी भी भागते हुए शेयर का पीछा नहीं करना होता है। अदरवाइज मान लीजिए कि वहां से कुछ टर्निंग पॉइंट हो गया बिजनेस में, तो फिर क्या होगा कि आपको बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। लेकिन जब आप नीचे बाय करते हो after consolidation and you know business is great, फिर वहां पे जो डाउन साइड रिस्क होता है दैट इज नॉट मच. अगर होता भी है तो आपको पता है कि बिजनेस अच्छा है and things will improve, company अच्छी है, बिजनेस मॉडल अच्छा है, तो everything will be fine in the long term. तो ये मुझे बताना था। एक और कंपनी के बारे में मैं डिस्कस करना चाहूंगा, Data Patterns. तो ये भी अगर आप देखोगे तो काफी दिन से लाइक डिफेंस के स्टॉक्स में लगातार गिरावट बनी हुई है, सभी डिफेंस के स्टॉक गिरे। तो ये भी देखिए आपकी 200 डे मूविंग एवरेज के नीचे ट्रेड कर रहा है, और ये भी ऐसा नहीं है कि जो है कभी-कभी आपको मौके देता है। तो अभी देखिए यहाँ पे बीच में आपको 2024 के स्टार्टिंग में आपको मौके मिले थे, अब फिर आपको मौका मिल रहा है यहाँ पर। इसके पहले कभी भी आपको एक ये देखिए यहाँ पर ये देखिए 200 देखो इसने सपोर्ट माना बनाया था और उसके पहले कभी नहीं, जब से लिस्ट हुआ है दिस इज लाइक ये टू टाइम्स ऐसा हो रहा है, एक यहाँ पर हुआ था और एक आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो अब देखिए आज तो चुनाव के रिजल्ट्स भी आए हैं और थोड़ा सा कहीं पे मार्केट को एक डर था कि कहीं धीरे धीरे बीजेपी का जो है वो क्या कहते हैं, वैसे तो छोटे राज्य का चुनाव था, लेकिन एक यहाँ से वो होगा कि नहीं अभी बीजेपी को ऐसा नहीं लग रहा है कि वो कुछ खत्म हो रही है, उसका अभी भी जनाधार बना हुआ है जिस तरीके से आज थम्पिंग मेजोरिटी के साथ वो हरियाणा में जीत रही। तो कहीं ना कहीं आई थिंक पीएसयू स्टॉक्स हो, डिफेंस स्टॉक्स हो, this can be a turning point. अब देखिए हम लोग जो है अपनी एक थिंकिंग बना सकते हैं, तो आपको हमेशा अपनी सोच में एक्टिव रहना है और अपने खुद के डिसीजन, अपने खुद का जो है एक एनालिसिस करते रहना है। तो डेटा पैटर्न डिफेंस से रिलेटेड कंपनी है, तो आप पढ़ लीजिए, it's one of the fastest growing company in the defence and aerospace electronic sector. Radar वगैरह बनाती है, एचएएल वगैरह इसके क्लाइंट है। तो देखिए data patterns cater to the entire spectrum of defence and aerospace platform. पढ़िए आप कंपनी के बारे में, इसी तरह लगातार पढ़िए। तो देखिए पैक के मामले में वन से कम है, प्रॉफिट वेरिएशन देखिए तीन साल का 47.3%, 32% से सेल्स ग्रोथ है, सब बढ़िया है। कंपनी छोटी है, तेरह हजार करोड़ की है, पी इसका सौ के ऊपर एक बीच पहुंच गया था, अभी इट्स लाइक सेवेंटी के आसपास है। और आज देखिए कल आज मार्केट में जब रिकवरी आ रही है, तो क्योंकि स्ट्रॉन्ग फंडामेंटल्स हैं कंपनी के, तो आप देखिए कि यहाँ पे रिकवरी देखने को मिल रही है। और क्योंकि ऑलरेडी काफ़ी पिट गया है स्टॉक, तो फिर ऐसे स्टॉक्स में क्या होता है कि हमें जो है ये पता रहता है कि हाँ यहाँ पे रिकवरी तो आएगी जब भी मार्केट चलना शुरू होगा। तो आप देखिए कि लगातार जो है प्रॉफिट्स वगैरह अगर ईयरली देखें तो तिरसठ करोड़ मार्च 2014 में इसकी सेल्स हुआ करती थी और आज 600 करोड़ के पास है, यानी कि 10 साल में 10 टाइम्स। प्रॉफिट वाज लाइक 17 करोड़ और आज 231 करोड़ है। नेट प्रॉफिट 7 करोड़ से बढ़ के 200 करोड़ की तरफ बढ़ रहा है। तो आप ग्रोथ पे ध्यान दीजिए कि किस तरीके से कंपनी जो है ग्रो कर रही है। और पिछले एक साल में अगर आप देखें तो स्टॉक प्राइस है जस्ट मोर नाइन परसेंट, क्योंकि थोड़ा सा वैल्यूएशन इसका हाई है स्टॉक का, लेकिन लाइक इस तरीके से पैटर्न देखा जाता है, इस तरीके से Investing की जाती है। This is like this is how you can analyse the businesses. तो आपको लगातार बिजनेस क्यों ट्रैक करना होता है, जब इस तरीके की गिरावट होती है तो आपको उस दिन डिसीजन लेने के बजाय आपको क्या करना होता है, आपको पहले से कंपनी आपके दिमाग में होनी चाहिए कि इस प्राइस पॉइंट पे आएगी, ऐसा सिचुएशन होगा, you never know when this will happen, लेकिन जब होगा तो you should be ready and you should take the decision, क्योंकि देखिए आपके पैसे जो है Stock Market में आपके डिसीजन के बेसिस पे बनते हैं। तो this is what I wanted to tell you. अब देखिए मान लीजिए जो like what is my thinking, आप अपने हिसाब से डिसीजन लीजिएगा। मुझे जैसे कि अभी म्यूचुअल फंड में जो फंड अच्छा लग रहा है like for four five years is this Motilal Oswal Nifty India defence index fund. अगर मैं चाहता हूँ कि मैं पूरा ये डिफेंस के थीम को खेलूं और ये जितना भी मार्केट में गिरावट आई है ये जब मार्केट यहाँ से रिकवर करे तो मैं उसमें पैसा बनाऊँ, तो आई थिंक म्यूचुअल फंड के थ्रू अगर if you have to play this thing, तो मेरा मानना है कि लाइक अगर हम इसमें इन्वेस्ट करें इस फंड में Motilal Oswal Nifty India defence index fund, तो यहाँ से वी कैन सी कि अच्छा ग्रोथ हो सकता है, बिकॉज क्योंकि देखिए डिफेंस में अभी ऐसा नहीं कि सब कुछ हो गया और जिस तरीके की लड़ाई चल रही है तो दुनिया में आप देख रहे हो कितने लड़ाइयाँ इस समय चल रही है, मार्केट भी इसीलिए गिरा हुआ है इस इन लड़ाइयों की वजह से ही। तो इंडिया का भी आप जानते हो जियो जियो पॉलिटिकल टेंशन कितने हैं, तो इंडिया विल लाइक कोई भी सरकार हो इंडिया अपने डिफेंस पे काम करेगी ही। तो ये sector is going to be the sunrise sector at least जब तक लाइक व्हाट मार्केट थिंक्स कि जब तक जो है नरेंद्र मोदी की सरकार है तब तक तो ये थीम चलती ही रहेगी। तो ये वीक हैंड्स को निकालने का काम चल रहा है। तो राइट नाउ आई थिंक ना, देखिए मेरी सोच है, आप, आपका पैसा है, आपका अपना डिसीजन होना चाहिए। मैं आपको एक वे बता रहा हूँ कि किस तरीके से आ, आपको अपनी थिंकिंग जो है डेवलप करनी होती है, आ, फिर उसके बेसिस पे आपको डिसीजन लेना होता है, then only you make profit. तो, तो अगर लाइक कोई भी sectoral fund we can see right now, तो I think right now this Motilal Oswal Nifty India defence index fund can be a good bet, क्योंकि देखिए कितना नीचे गिरा हुआ है, लाइक इट्स लाइक 8.1681 और कल लाइक इसमें भारी भरकम गिरावट हुई थी 3% के आसपास। तो आप देखोगे एक्सपेंस रेशियो वगैरह कुछ खास नहीं है, तो ये एक अच्छा बेट हो सकता है। तो आई होप कि आपने थोड़ा सा जो है लाइव सीखा होगा कि किस तरीके से हम जो है मार्केट में वी टेक डिसीजंस। चलिए फिर मिलेंगे, आप कमेंट में लिखिएगा आपको वीडियो कैसा लगा और किस प्रकार के आपको वीडियो चाहिए लिखिए। लगातार हम आपको बिजनेस अपडेट्स देते रहते हैं, सेक्टर के बारे में जानकारियां देते रहते हैं, कंपनीज के बारे में जानकारियां देते रहते हैं, जिससे you should love to read about companies. देखिए आप, अ, कितनी भी किताबें पढ़ लें Stock Market की, आपको Stock Market में रहना पड़ता है, आपको उसे जीना पड़ता है, आपको वो मेंटल ट्रॉमा फेस करना होता है। डिसीजन लेने के बाद जब आप गलत जाते हैं तो उसे आपको झेलना होता है, एंड देन लाइक आप फिर ओवरकम करते हो, वो लाइक इट्स अ जर्नी है ना, तो वो आपको कोई सिखा नहीं सकता। यू हैव टू, आपको खुद ही वो सारी चीज़ों को यहाँ पे जीना पड़ता है, तब जाके आप जो है एक अच्छे इन्वेस्टर ट्रेडर बनते हैं मार्केट के अंदर। तो चलिए नमस्कार, फिर मिलते हैं हम लोग, बाय बाय।